रंगे ओ है वर्दना दा उठान अते उन्ना दा समा जिमें के तो अनूप पता ही है के गुप सामराज दे पतंत पिछों उत्तर दे विच बहुत सारियां शक्तियां ने आपने आपने राज स्थापित कर रहे सन जिनना विचों मैत्रिकां दा वलभी राज और मौकरियां दा आप नौज राज एसा तरह बंगाल राज पिशले रे गुप यह और मगद राज और ऐसे तरह हुर्ण और कशमीर ने और कशमीर दा राज और सत्मी सदिती अध थक थनेश वर्द केर सध्यों मैं मी भी आपना सुझापत कर ले सी स्पफ कर ले असी दे उथ संपे बारे और लाज प्रबान दे ॐस्थार पूर्वक जांकरी हसल कर नगे सब्सक्राइफ, परद κरthen है उत्री पार्त दे सी जिस दा दूसरी सदी इस वी पूर देवेच चीन दी सीमा उते निवास्थान सी और उना ने यहू ची कभीले नो हरा के उत्तरपच्मी छीन देविच्चों कड दिता सी होड़ी होडी ओ अपना निवास्थान चाड़े के पच्छम देवाल चाल पे सी और उना दियां एक शाखा उना दी वोलगा नदी तो हुंदे होया यारप देवी चलेगी सी और दूसरी शाखा उक्सस दी काटी भी जाके वस गे सी और इसे शाखा नहीं बाद देवेच पंजमी सदी देवेच दखनवल चाले पाए सी और उना ने अफगानिस्तान इरान अ ते दूसरा सी मेहरकुल तोर्मान ने पंजमी सदी दे आखरी पाग आते छेमी सदी दे रामब दे साला दे वेच उत्री पार दे कुझ परदेशवन दे वेच राज कीता सी और उसे दे राज वीच पंजाब, कश्मीर, राज पुताना आते अधनिक उत्तर परदेश दे मन्या जान्दा है के वो शायद विश्नु दा ओपाशक सी और उस दी मौत तो बाद उस दा बेटा मेहरकुल ओशाषक बनिया सी, मेहरकुल बहुती जालम सी और उसने मगद दे हाकम बाल दत्याते मालवा दे शाषक यश्व धर्मन ने मेहरकुल नों हरा दिता सी बाद दे कोई भी शक्तिशाली राजा नहीं होया सी लेकिन उन्हां दे छोटे-छोटे राज पार दे उत्तर पच्मी इलाकियां दे विच कई सद्यां तक कैम रही सन उस्तवा सैकेंड है साधे कोल यशो धर्मन दा राज स्कांद गुप दे उत्राद कारियां दी कमजोरी दा लाव अठाओं दे हुए उसमें यशो धर्मन नामी सरदार ने मालवा दे परदेश दे विच आपना एक स्तंतर राज कायम कार लिया सी मन्सोर दे दोस्ताम लेखा दे विच उना दा जीकर आउंदा है उस दी साफलतामा के पच्छम विच अरब सागर तक जा मिल दी सी लेकिन एक अत कथनी जही जाप दी है और इस दे विच कोई साच नहीं मन्या जांदा उस्त बात थर्ड पॉइंट असाड़े कोल पिशलेरे गुप्त हाकमा दा मगद राज छेवी सदी दे माद वीच मगद वीच इक नमे र विच प्रदकारिया ने स्टनंतर राज स्थापत कर लिया सी क्योंके इना हाकमना माद दी नाम दे पीछे घुप्त हागा खाहा स्चि शाशक किया गया सी इसवन्श दे परसिध हाकम दमोदर गभ्त अते महसैन गुपसन दमोदर गुप्त ने गभान दे मोक्री हाकम नाल युद कीता सी और उस नू हरा दिता सी प्रंतू अंत दे विच आप भी ओ इस युद दे विच मारया गया सी उस बाद नेक्स्ट असादे कोल मैत्रका दा वल्भी राज गुफ्ट सामराज तो आड़ून वाले साब तो पहले परदेशन दे विच्छों शुराश्चर एक सी उत्ते मैत्रका दा स्थापत होया सी जिस दी राज ता नीबल भी सी और इस राज दा मोड़ी गुफ्ट सामराज दा पत्ता रख नामी सैनापती सी जो मैत्रक कभीले दे नाल सबांद रख दा सी प्रंतू इन जापदा है के ओ अते उस दा पुत्तर तरसेन स्थांतर हाकम नई सन और आपने आपनों दो में अखिर तक सेना पति ही केंदे रह सन और तरसेन दे उत्रदकारी द्रुना सिंग ने महाराज दी पद्वीतार्न कीती से ओस दे पिच्छो त्रोफ सेन पहला पर पत्त त्रोफ सेन दूजा आते तर सेन चौथा वलवी दे प्रसिद हाकम मै शोर्स वर्दमद हार्श वर्मन और सामकालि सिंए 10 melhores आए 20szy मोखरियां दा कनाज राज मोख्रीयु राजा दे विचकी मोख्री वfaंश दे मुदले हाकम हारी वर्मन अधित्य वर्मलन अते इश्वर वर्मन गूप सम्राटा दिया दी इंसान पहला मौकरी हाकम इश्यान वर्मन छिसने 552-576 इस्वी तक उसने शाशन केता सीज। उस्तु बाद सरवर्मन आते अवंती वर्मन ने राज कीता सी मौक्रियां दे कनौज राज दे विच और उस्तु बाद नेक्स्ट आउंदा साड़े कोल गुर्जरां दा राजपुताना विखे राज गुप सामराई दे पत्तान दे पिच्छों राजपुताना दे परदेशां दे विच गुर्जर कभीले दी शक्ती दा उठान होया सी और जोदपूर दे नेडे उड़ना ने कापने सतंतर राज दी नी रखी सी और इस खांडनों उड़ना दे नाते गुजर तरा दे गुप सामराई दे पत्तन पिच्छों बंगाल दे विच दोस्तंत राज दा उदे होया सी गा एक राज ता बंगाल दे दखनी आते पूर्वी परदेशां दे विच सी जिसनों वांग राज किया जान्दा सी और जिस दा संस्थापक गोपी चंदर सी जिसने महाराजा धिर राज दी उपादी उस समयतार्ण कीती सी और इस तो पिच्छों परमादित्ते आते समचर देव इस राज दे हाकम होई सन्था नेक्स असाडे कोल काम रूप काम रूप जिसनों अजकल असाम किया जानता है ए तेनसो पंजात और छेसो पंजास वी तक काम रूप विच एक उस दो बबाद नेक्स हाडे कोल वर्धना दा थानेशवर राज रज दे तनेशवर राज लिव्हितयास पंजाति आंटा है दीस अधिद्या medidas Łजन वर्धन समय नामी आते अदित्या वर्धन नामी haak Але लीफ टेश में। और इन्ना तिन्ना राजया ने 500 इस्वीतों 580 इस्वीत तक राज कीता और हरेक ने महाराजा दी अपादी तारनों समय कीती सी अते पूरण रूप दे विच ए सारे राजय पूरी तरा इंडिपेंडेंट पूरी तरा स्तंतर नहीं सन एक किसे ना किसे तरीके देनल गुप समराटा जा हूना दे अधी इन्सान और उन्ना दी प्रभू सत्ता इन्ना ने सविकार कीती होई सी चोथा वर्दन हाकम प्रभाकर वर्दन सी जिसने पांसो असी स्वीतों छे सो चार इस्वीतक शाषन कीता सी और इसने महाराजा धिराज दी उपादी तारन ओस समय कीती सी उस्त बाद नेक्स साड़े कोल इस काल दे मुख सो में क्यों केड़े सोर्सीजन या केड़े स्रोथ हन जिनना तो सानों वर्दन काल दे बारे वर्दना दे ओ समय दे हलातां दे बारे जानकरी मिलती है साब्तों पहला साड़े कोल ह्यून सांग दा बिरतांत ह्यून सांग एक चीनी यात्री सी जो के 629 इसवी तो 643 इसवी तक पार्त विच रिया उस राइन लिख्या गया पारस बंदी ग्रंत सी यू की जहां पच्मी जगर दा बिरतांत इस काल दा साब्तों महात्त पुर्ण सोमा मन्या जांदा है इस तो सानु हर्षवर्दन दे च्रेतर उस दे शाषन परबांद आते उस दे समय दियां समाजिक आर्थिक तार्मिक अवस्था आते सिक्या परनाली दे बारे बडमुली जानकरी प्राप्त हुन दी है उस तो बाद सेकिंड है साड़े कोल बान पाठ दियां रचनामा बान पाठ हर्षवर्दन दे दरबार विच राज कवी सी उसने हर्ष च्रित आते कदंबरी नामक दो महत्तपुन ग्रंत लिके सन वदियार्थियो अब्जैक्टि टाइप कोश्चन जेड़े इक इक नंबर वाले कोश्चन पुछे जान दिया नूना दे पुछा जा सकता है कि बान पाठ दियां रचनामा दा नाम लिखो हर्ष च्रित आते कदंबरी तुसी दा सकते हो लिख सकते हो आते नाले भी पुछा जा सकता है कि बान पाठ कौन सी तुसी दा सकते हो कि हर्ष वर्दन दे दरबार दा ओ एक कवी सी उस्त बाद उस हर्ष च इवन शक्षियत अते कार्ण में अधे बारे सानु जानकरी मिल दी है और कदंबरी जो के एक काव ग्रंथ है उस तो सानु समकाली आवस्था दे बारे कुछ जानकरियां मिल दी हैं उस बाद नेक्स्ट पॉइंट है साधे कोल हां हर्ष दियां आपनियां रचनामा हर्ष वर् और किनियां रचनामा सान या उसने केड़े नाटकां दी रचना कीती सी उसने नागानांद प्रियदर्श का अते रतनावली नामक तेन परसिद नाटक लिखे सान ए हर्ष दी शक्षियत राज मेल दियां कट्नामा अते सामकाली ता आर्मी काते समाजिक जीमन दी उपर अते तामर लेख इस काल दे शीला लेख अते तामर लेख महतापुर्ण सोमय दे विच्चों हन उसमें रविकीर्ती राही रचित एहोल शीला लेख चालूक्या शाषिक पुलकेशन दूजे दियां जित्ता ते प्राप्तियां दा बहमुल्या सोम्मा है इसे तरह बंस खेर तामर लेख आते मदूभन तामर लेख तों हर्श वर्दन दे खान दान दे बारेशन ज्यान प्रापत हुंदा है और ब्रामना नूँ दान वजों दित्ती पूम्मी सबंदी इस काल दे अनिका तामर पत्तर मिलते हन जो उस समय दे शाष्का दी तार्मिक नीती ते चानना पूंदे हन उस्ट बार नेक्स्ट है मंदर इस काल दे बौधियां दे अजनता आते अलोरा विखे बनवाएगे मंदर आते चलूक्या पल पलव पांड़ पांडया शाष्कां दे राही उसमें बना बदाम्मी एहोल कांची महाबलीपूरम दे स्थाना ते निर्मित मंदर उस समय दे शाष्कांदी तार्मिक निती और उसमे तार्मिक हलातां दे बारे मत्तपुन जानकारी पूंदे हन उस्ट बार नेक्स्ट साधे कोल तमिल संता दियां रचनामा शैमत अते वैशनमत दे तमिल संत जिननानु करमवार नायनार अते अलवार क्या जान्दा सी जिनूंदी उस्तत्त दे विच बहुत सारे पजना दी रचना की तीसी जनाने सुकम दे अन्नालू समय दे दखनी पारत दे अते दखनी पारते तार्मिक अते समाजिक जीमन दे बारे लाहेवांद जानकरी इन्नातों साननु मिल दी है ये ता सी के वर्दन काल दे महाइद्तपरुंसों मैं जिना देविछ में योंसंगदा बृतात बांदपाड्नियन रचनावां हर्श दीश आपनिया रचनावां सीला लेख CEO은 Tamar Lake मंदर तमिल-संतां दिया रचनावं इससी बादा सीं कर देहां हर्श बर्धन दा सामराज या हर्ष अदीन उत्तर विच रा निnikंतिक प्रभुसत्त इस दे विक सामने वज्यारते तुसी देख हो कि जो डार्क एरिया पारदे नक्षे दे विच सेंटर दे विच दखाया गया है ए सारा एरिया ओ हर्षवर्दन दा साम रासी तुसी देख रहे हो के ओ हर्षवर्दन दिया ओसमें देखो सेमामा उत्तर देविच हिमालया पर बह तो लाएके नीचे देखो दुसी के नर्वदा नदी तक फैलियां हो या सन इस दे विच अगे देख दिया है इस दे बारे विस्थार पूरवक जानकारी हासल कर दे हां जिस दे विच आसी देख रहे हैं सामने के हर्षदीन उत्तर दे विच राजनीतिक प्रभुसत्ता जहां हर आशदीन वर्दन सामराज दा विस्थार के हर्ष वर्दन राजे प्रभाकर वर्दन दा छोटा बेटा सी और उस दी माता दा नम यश्वमती सी उस दा जनम 590 इस्वी दे लाख पक होया सी छोटी उमर देवेची हर्षवर्दन ने कोड़सवारी तीर कमानत तलवार चलों उस दे पितल दी मौत तो बाद उस दा हर्ष वर्दन दा वड़ा प्रा राज्या वर्दन राजा बनेया सी और जदो गदी ते बैठा तो समाचर मिलिया के पूर्वी मालवादे राजे देगुप्त ने उस दे पनुजे ग्रह वर्मन नूं मौत दे काट उतार दिता है और साजश दे राही राज्या वर्दन मरवा दिता गया सी ता इस तरह हर्ष वर्दन 606 स्वी दे विच थनेश्वर दा राजा बनेया सी सब तो इस दे पहला पॉइंट है कि कनाउज दे राज नूं थनेश्वर राज विच मिलाउना हर्ष ने गदी ते बैठन तो जल्दी प सरदारां दी सहायता दे नाल आपनी पैन नू लबन दी कोशिश कीती सी और बहुत ठीक समय ते उनने उस दे नू लब लया के जदो के ओ सती होनी वाली सी उस तो बाद क्योंके हर्ष दे पनुझे ग्रह वर्मन दी मौत तो पिच्छों उस दा कोई उत्रद करी नहीं सी इस किता सी ते चलदार उसने अपने राइदा बहुत विस्तार की ता सी उस तो बाद आप ची बंगाल दे राजा शंशाक नाल युद पच्छी बंगाल दे राजा शशॉआक कैस्षउक ने उसमय वर्दन दे राईदे दुश्मन देव गुप्दी सहायता किती सी इस करके ह थे पाज़ पर्देशानु आपने राजकाल दे अरंभिक छे सालां देविच आपने अधीन कारल्या सी उन्हानु जित्या सी ए सम्भवे तोर्ते पंजाव कनाज बंगाल बिहार अते उडिशा प्रांथ साने सारे कट्ठेज के इनना उसदे सेनकानु इनना सालां वीच लग भी जा सुराष्टर दी जित हर्श दे समय तो सें दूजा पच्मी पारत दा सुराष्टर दा राजा सी गा और जिस दी राजता नीवल भी सी और उसनों भी आपने अधीन हर्श वर्दन ने कीता सी उस्तवाद अपल्केशन दूजे ना लिजुद उतरी पारते बहुत सारे पर देश नों अध्या प्रदेशन ने त्यान देता सी उसमय प्लकेशन दूजा बहुत शक्ति शाली दखनी पर राजा सी और उसे अपर पर पारी सैना देना राड़ हर्ष वर्दन ने जिदो हमला कीता लेकिन उस दे वेच हर्ष वर्दन उस प्लकेशन दूसरे नू हरा नहीं पाया सी और इस देविच हर्षवर्दन बुरी तर अहाया सी एह हर्षद जीमन दी पहली अते आखरी हार सी उसतों बाद है कामरूप दे शाषन शाशक दी अधीनता हर्ष ने कामरूप दे राजे पासकर वर्मन संधी किसी दी जिस दे अनसार दोहा ने मिलके बंगाल दे राज श्राट दे वरूद युद किता सी और जीहा प्रतीत होंदा तो नाल है और इस तो श्पश्ट होंदा कि उसने हर्ष वर्दन 920 अदीनता सविकार लेकिन जदों पूरी तरह इस नुबार जाने जानदा है ता उस दे वर्नन सारें तो पता लगदा है कि सिंद एक तंतर राज सी और हर्ष्वर्दन दे राजदा हिस्सा नहीं सी उस्तु बाद नेक्स्ट है नेपाल नेपाल अते कश्मीर दी अखोती जित डक्टर बैजनाद शर्मा दे विचार विच नेपाल हर्ष्वर्दे सामराज दी राज़ा विचो एक सी और एवी क्या जानदा है कि उसने कश्मीर उत्ते वी जित प्रापत कीती सी उत्थो दे शाशक तो बुद दी एक यादगर प्र प्रापत कीती सी प्राँटु अधनिक त्यास करे मन देहां के नेपाल अते क्रिश्मीर शर्ष दे सामराज दा हिस्सा नाई सन्थो नेक्स्ट आग गंजम दी जित अखरी जित गंजम प्रदेश दी जित सी गंजम उस्समें कंगोंदा दे नामनल पर सिद सी और हर्ष ने उडिस्सा नू सैनिक कारवाई दा अड़ा बना के गंजमुते कई हमले कीते सान प्रांतु अखीर उसने 612-613 स्वीदे विच गंजमुते जेत प्रापत कर ले सी ओस्त बार नेक्स्ट है साड़े कोड़ वदेशन अल संबाद्ध हर्ष ने एशिया दे कई देशन अल मित्रत पुर्ण संबाद्ध उससा में काईम कीते सान जिनना विच इरान अते चीन वशेश वर्णन योगान उस्त बाद नेक्स्ट है हर्ष दे सामराज दा विस्थार हर्ष वर्दन दे ने अप्रोकत जित्ता दे नतीजे वजों उत्री पारते विच की विशाल सामराज दी स्थ पुर्ण विच बेंगाल तु लेके उत्तर पच्छं विच पूर्भी पंजाब पच्छं विच अर्व साकर तक फैल्या होया थी इससे देख देया कि हर्ष वर्दन ने लगवाग सारे उत्री पारते अप्राधिकार कीता होया थी ओस्त बाद नेक्स्ट असी करदे हां हर् साब्त है साड़े कोकें जब् alguien केंदरी सरकार विच साथ परस्ट है साड़े को राज आस समय अंत्रीं पादियान आपनेखो का पर्मेह नो पर्मेश्म आद्यां अपादियान डिनालवी शंगारिया जाना सी पामेहर्शिक तानाशा सी पार उसनों एक उपकारी तानाशा क्याना चाहिए अशोक शेर्शासूरी याते अकवर देवांग ओ दिन राथ आपनी प्रजादी सेवा दे विच लग गया रहेंदा सी ओ ओ समय प्रजाहितकारी काम करन दे विच ओ खाना पीना साउना भी पोल जान्दा सी उसने यातिरे सूलत ले कई अरामकार बनवाए होई सान जित्थे ओनादे ठैनान साउन खान पीन दा परबांद कीता होया सी और राज परबांद विच राज दी साहता करली मंतिर प्रिश जिस दे विच पंडी उस दा परदान मंत्री सी और अवंती युद्ध अते वदेशी कम्मा अते सिंग नाद सैनिक कारजान दा मंत्री सी उस्तवा सेकिंड साढ़े कुल प्रांतिक अते स्थानिक राज परबंद हर्ष ने अपने विशार सामराई नू प्रांता दे विच वन्डया होया सी उस समय प्रांत नूं जिम्हें आज साढे स्थेट ने पंजाब हैना हेम naught परदेश उप होस्तर में उन판 प्रांतानू फूर पूटि किया जांदा दा सी और प्रांतक सूम्वेदार नू उपारी किया जांदा सी उपारीक अपने प्रांत दे विच शान्त नूँ विश्यापती किया जांदा सी पिंड़ादा प्रबांध नंबदार आते पंचाय दे रही कीता जांदा सी ओस्तों बाद नेक्स्ट आ महा समान्त आते समान्त हरस्ट समय बहुत अजे छोटे-छोटे हाकमत सरदार्सान जिनने हर्ष दी अधी इंताओ समय सविकार कीती होई सी ओनानू महा समान्त आते समान्त किया जांदा सी ओना विचो कुछ ता समराथ्टा नू निश्चित अन्राशी ओ निश्चित समय ते पे दे रहें देशन और वक्त पैन ते लोड पैन ते राजे दी हेल्प भी कर देशन उस्तों बाद नेक्स्ट साड़े कोल आमदन मुख साधन सी और कुल उपजदा एक बड़ा छे इसा एक बड़ा छे पागों समय लिया जांता सी ओस्तों लावा जेडे खर्चे सनुन नून चार पाग गान देवेच वंडिया गया सी एक पाग सरकार दे काम चलों दूजा पाग दकारियानू तन खादें तीजे पाग देवेच विदवाननू इनाम देन आते चौते पाग देवेच ब्राह्मन आते पिक्षियानू दान देवेच खर्च कीता जांदा सी एस्तुलावाज सैनिक सेवादल्लेई डॉक्टर रमीला था पर देकतन सारोंनानू नगद वेतनवी दित्ता जांदा सी पार दूज्यत रहेच ब्राहिण दित्त कारेणू निष्चित पूमीदे लगान दा अधिकार देवेच तवी दित्ता जांदा सी उस्तु बाद अभी लेख विपाग अभी लेख पाव डिपार्टमेंट आफ रिकॉर्ड के हर्ष ने राजपरबांद कुशलता देली एक अलाग तौरते एक अभी लेख विपाग दी स्थापना किती सी जिस दे बीच हर छोटी वड़ी चंगी मारी कटना दा रिकॉर्ड रखे जानता सी उस्त बाद है ऐस रख्यत सडका उसमें इंस के रोड सी गयां पाव के पामें सेवल परबांद बहुत चंगा सी लेकिन उस दे राजपर पूर्ण तौरते सुरक्यत नहीं सान यात्रियन नुचूदा को लुट लेया कर दे सन अगे नेक्स्ट लगान मुक्त जमीना दी जो ओसमें नलंदा मठ नलंदा विशव द्यालिया नूँ सौव पिंडा दी जमीन ओ लगान मुक्त जमीन मिली होई सी उस्तवान नेक्स्ट सैनिक प्रबांद हर्श्वर्दन ने सैनिक प्रबांद बाल वशेष त्यान दित्ता सी और उसने एक शक्तिशाली सैना दी स्था अनौस्मेंट तुन्डूरे उसमें ऑ जेरे ओप रटाए जान दे सान और उनसे तनक अहां दा एलान किता जान दा सी उसद बाद नेक्स्ट साड़े कोल दख्ण दे राज पहला सी कल करसी उतर दे राज दे बारे ता हुना सी गल करांगे दख्ण दे राज बारे दख्ण कीर्टी वर्मन पहला है तो बाद राजगती तु बएठ्टि बैठ्टude उसोपाल dieta को पिपा कियए शाजओन थो और शाडूilation इनकियेक पिसानियों कि टीक्ताी बहुत थो की प्याहिक रमूद्केर सब्सक्राजित मेखके पहले हखके तो पादी चाराज मेफ दोन हुआ भाद उस दा छोटा प्रा मंगलेश ओ राजा बनिया सी तो बाद नेस्ट essen- gobierno के शन दूर्फ ऑ पल्केशन दूजवाद उस दा प्रतीजवाश होई सन उस्तों बाद नेक्टा साथे कोल काची दे कांची दे पल्लव जिस दे भी साब तो पहला है सिंग विश्णू के पावे पल्लव राजवंश बहुत पुराणा सी प्रंतों छेमी सदी दे अंती पाग वीच असी पल्लव त्याजे साब तो गौर्व शाली यूग उसने चौला नूँ हराया सी तो बाद विच कवेरी नदी तक उसने राज की तसी उस्तों बाद नेक्स्ट है कांची दे पल्लवा दे राजयां दे विच महेंदर वर्मन पहला उसने सिंग वर्श्णू दी मौत पिच्छों उस दा पुतर महेंदर वर्मन पहला ओ कांची दी राजगद्यूत बैठया सी उस्तों बाद नारसिंग वर्मन पहला और भधे वीच पल्लव राज दा अन्त हो गया सी उस्तोंबाद है मदूरा दे पांडेय मदूरा दे पांडेय तके तामल्याडू दे दखणी परदेश्णी पांडिया राज स्थापस दी जेस दिर हाइसाटानी मदुरा सी क्या जान दया के पांडेयराज बहुत पुराना सी प्रंतू महत्तपुर्ण पांडेयराज मच्छ दिस्थापना छेवी सथी अंति इसी सेच होई सी इस दे प्रसीध हाक मां दे विच कुंदुगोण मार्वर्मन अव निशु लामनी अरिकेसरी मार वर्मन मारवरुन राज सिंग पहला यह सारे ओसमें मदुरा दे पांडिया दे मुख हाकम होई सन उस्तुबाद चोटे राज माइनर स्टेट्स के चालुक्या पल्लव दे पांडिया वंशन दे राज जांतों इलावा दखनी पार दे विच कई छोटे राज भी सन जिनन जिन में के कल्भर राज गंग राज कदंब राज अते अलूप राज एस सारे ओसमें दे छोटे राशन नेक्स्ट असी कर दे यहां के काल दिया संस्कृतिक प्राप्तियं जिस ते वेच है सब तो पहला अला मंदर देवेच असी जान दी हां के बौधियां ते ब्रामना ने दखन दिया पहाड़िया नू कटके ओसमें गुफा मंदर ते कई मंदरां दी ओसमें उसारी करवाई सी और चालुक्या पल्लव ते पांडिया हाकमा ने अनेका सुंदर मंदर बनवाए और उन्नारे मंदर आज भी बदामी एलिफेंटा टापू होल कांची महाबली पूरम देवेच मिल दी हन इसे तरह एलोरा विखे के लाशना दा मंदर सन्नू देखन नू मिल दा है उस्तवार नेक्स्ट है चितरकला वाकाटकते चलूक्या हाकमा दी सरप्रस्त हेट अजनता दी गुफा मंदरा दी कंदा दे उत्ते सुंदर चितर ओसमें बनाएगे सान दक्खन दे मंदरा दी कंदा उत्ते वी चितर बनाएगे सुलावा जनता तो अलावा भागते कांची पूरम दे चितर कला दे उत्तम नमून्ने ओसमें दे मन्ने जान देहन नैक्स्ट संगीत अते नाचकाल तामिल संता दी यतना दी सिटे वजो दखनी पारदे विच तार्मिक पजन अते गीत हर्वन प्यारी हो गये सन मंद्रा दे विच इनन पजना नू गोणा तार्मिक विधी बन गई सी उसमें संगीदे यंतर वीना दी वर्तों कीती जान लगपी नितीजे वदो संगीद कला दा विकास होया सी और इसे तार्मिक गतामा दा मंद्रा विच नाच रही परगटावा कीता जान लगप्या सी और होली होली भारत नाट्यम दखनी पार दी विक्षित कला बन गई सी उस्तु बाद नैक्स आसादे कोल सिख्या एजुकेशन सिख्या दे केंदर मंदर अते मठ फर्स्ट पॉइंट असी तुसी देख रहे हो वद्यार्थियो के सिख्या उसमें मंदरा अते मठा देविच द चांद लिटी जान्दी सी और हार इक माठ दे विच्ट्छ वागवाँ विश्ङे विच्ट रिवीच्छ शिख्या देन्दा प्रबांद होंदा इस नेक्स्ट वाइट अट नलंदा विश्वधियाल या साबत हो वड़ा अते प्रसीद विष्यव द्य Hurry our नलंदा सी और पंद्रह सो दस अध्यापक एथे पड़ाओ दे सी दो सो पिंडा दी जमीन ओसमें नलंदा ते तक्षिला यूनिवस्टिय सा नलंदा यूनिवस्टी नौसमें सो पिंडा दी लगान मुक्त जमीन ओ विशव देला दे नामते लगी होई सी विशव देले दा पद्दर ओसमें सी ओ सच्चे ग्यांदा पंदार दे नाम नाल परसेद सी ओस्तु बाद नेक्स्ट है साहित लिट्रेचर जिस दे विच साब तो पहला हर्ष दे रचनामा जी में कैसी पहला है जान चोके हा कि हार्ष ने रतनावली प्रियदर्ष्का ते नागा नंदना द दो ग्रंथ लिखेशन ओस्तु बाद थर्ड पाइंट असाधे को दखनी पारदियां साहितिक हस्तियां दे विच ओसमें कांची अते दूजे प्रसिद्व द्यालेया मिच सिख्या दा मादयम संस्कृत सी अते दखनी राजानी संस्कृत पाशा सरकारी पाशा वी ओसमें सं लएकंशार पार्देशित असाधे दखनी पार्ति वीच पार्दुेश अगंज उसमें पाशाम दोड़ेशिक वियो संस्कृत सूज अगर्देशित पार्देशिद्व बुक उया सिख्या दोन एक मोझध नेट्रा आट मिच तार्मी के वीच फरस्ट नाज पाशात थिक gi वाल हीन यान ते महायान नामी दो पागांवीच नहीं सगोट ठारा पागंदे वीचो समें वंडिया गया सी इसे तरह है जैन तरम के गुप्तकाल वीच जैन तरम दा प्रवाव बोद तरम वांगों काफी काट गया सी ओस्तुबार नेक्स्ट है ब्रामन तरम जा हिंदू तर बहुत जादा उनती करदा गया सी औस्तुबान नैक्सरीफान साथे कोण नैनारति आलवार आंने वी ओसमें संत्थ संथ दे वेच इन वर्शेश वर्ण योग है ओस वादा वदान दर्शन दी व्यांख्या शंक्राचारिया ने उसमें किती सी नेक्स असी कर देया कि इस काल दी देन की है कि जिमें कैसी पूरे चैप्टर दे बारे जाने होन सी जान देया कि इस दी लगे सी की सी इस दी देन की सी के उत्तर वीच राजनितिक एकता स्थापत होई सी के सारे एक चंगे राज दी स्थापना होई प्रजाहितकारी शाषन प बनाया सी नेक्स्ट अकनॉज दा महत्तव ओसमे कनॉज रानेट्व सब्गेर गतिविदेने केंदर बन गया सी और नेक्स्ट अधक अधक्षुण देविछ नवे राजां दा उथान ओसमे डख नवे चलू क्याराज कांची दा पल्लव राज मदूरा दा पांडया राज अत इस काल देविच राजान दी सरप्रस्ति कारण संस्क्रीज साहदा बड़ा विकास होया कि जिमें कैसी जान देहां कि समराथ हर्ष ने आप रतनावली पिरे दर्शका ते नागादन नामी तिन महान गरंथ लिखे सन वस्तबाद परदेशिक साहदा बड़ा विकास होया एसे तरह नेक्स्ट देखर हो कि नलंदा विश्व वद्यालिया जित्थों के अलाग अलाग बारले देश्व तो हम वद्यार थी सिक्ख्या परापत करनी हम देशन और इसे तरह नेक्स पांट दूस्ट देख रहे हो कि मंदर चितरकारी संगीत अते नाच कल देविच अज़ के के अशोक तेक निश्क देवांग हर्षवर्दन ने बोध्तरम दी सरप्रस्ति कीती सी अते बोध्तरम दी महायान शाखा दे परचार ली अनेक यतन उसमें कीते गए उसने पुराणी बौधी मठा दी मुरमत करवाई याते बहुत सारे नवे मठा नू उनने बनाया और खुल के बोधी पिक्ष्वान उतारम परचार दे ली दानवी दित्तेसन उस्तवा नेक्स्ट है नायनार अते आलवर तार्मी केतर देविच इस काल दे एक महत्ता पुरुन देने सी के शैव मत अते वैश्नम मत दे तामिल संताने बढ़े उत्षाद नाल इश्वर पक्तिदा पर अजना दी रचना कीती सी ता इस तरह वद्यार्थ्य तुसी इस वर्दन समय दे बारे के उनना दी ओस समय की देन सी गी उस दे बारे महत्ता पुरुन जानकरी हासल केती अमीद है तो आनू चंगे तरीके नल समझ आ गया होना है तानवा